YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो अब कर्नाटक में जीत के बाद में 2019 में भी जीतने का दम भरा जा रहा है। अनिल आर्य जी, क्या लगता है कि 2019 आसान रहने वाला है इसके बाद अब बीजेपी के लिए?
अवंतिका जी, कोई जब तक मजबूत विपक्ष नहीं होता है या मजबूत कोई दावेदार नहीं है तो कांग्रेस के लिए बड़ी मुश्किल है, बीजेपी के लिए आसान नजर आता है 2019।
हम्म
जब तक सारे के सारे विपक्षी दल एक ना हो जाए तो नरेंद्र मोदी जी का मुकाबला करना बड़ा मुश्किल है। लेकिन कर्नाटक चुनाव की अगर हम बात करें, अगर हम देखते हैं ग्रामीण और शहरी सीटों का जहाँ डिफरेंस आता है, ग्रामीण सीटों में बीजेपी जो है जीत ज़्यादा दर्ज कर रही है, शहरी सीटों पर कांग्रेस आगे नजर आती है।
हम्म ये इस बार उल्टा नजर आया है, हालाँकि अक्सर जो है शहरी सीटें बीजेपी को जाती रही हैं।
हाँ हाँ, बीजेपी जीत रही होती है, कर्नाटका में ये उल्टा नजर आया है।
हम्म
और दूसरा एक अगर हम इलाके वाइज बात करें, जो पुराना मैसूर का इलाका है वहाँ जेडीयू अच्छा कर रही है, जिसको आप दक्षिण कर्नाटका कह सकते हैं।
हम्म हम्म जी।
कोस्टल एरियाज में और जो मिडल की इलाका है उसमें भाजपा जो है वो अच्छा कर रही है, आगे जा रही है।
हम्म
सिद्धारमैया जो अभी मुख्यमंत्री हैं वो एक सीट से हार रहे हैं, चामुंडेश्वरी से हार रहे हैं और बदामी बदामी सीट से वो आगे हैं।
जी, चामुंडेश्वरी जी। हम्म
और ये जो येदियुरप्पा जी हैं वो सिखपुरा सीट से आगे चल रहे हैं।
जी।
तो ये दोनों में बड़ा डिफरेंस है कि जो जैसा कि आपने बताया कि होता उल्टा रहा है अभी तक, रूरल सीटों में जो है बीजेपी पीछे नजर आती है और शहरी सीटें, गुजरात को अगर नज़र डालें तो मोस्टली शहरी सीटें भाजपा ने जीती थी।
हम्म जी। बिल्कुल।
हाँ।
तो यहाँ पर अभी हालाँकि जिस तरह से बीजेपी लगातार आगे बढ़ रही है और चुनाव में यहाँ पर जो नतीजे सामने आ रहे हैं उसमें बहुमत का आंकड़ा जो है छूती हुई बीजेपी नजर आ रही है। ऐसे में येदियुरप्पा की, जो कि बीजेपी की ओर से मुख्यमंत्री के तौर पर जो है चेहरा उतारा गया था, उनके घर की सिक्योरिटी भी बढ़ा दी गई है। हालाँकि बीजेपी की इस जीत पर himachal के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का क्या कुछ कहना है, सुनवाते हैं आपको।
पहले से ही आश्वस्त थे ये होने वाला है और क्योंकि पिछले कई सालों से, पिछले चार सालों से जब से केंद्र में आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में सरकार है और पार्टी के अध्यक्ष के पद पर अमित भाई जी हैं, जिन जिन प्रदेशों में चुनाव होते गए, एक आध को छोड़ करके लगातार वो प्रदेश कांग्रेस मुक्त होते जा रहे और उस दृष्टि से himachal, himachal के बाद नॉर्थ ईस्ट के तीन प्रदेश और उसके पश्चात अभी जिसको कठिन माना जा रहा था, नहीं होगा ऐसा कहा जा रहा था, वो कर्नाटक था और वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई। मैं बधाई देता हूं आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को और अमित शाह जी को कि उनके नेतृत्व में पूरा देश कांग्रेस मुक्त होने की दिशा में बहुत तेज गति जो है वो अपने लक्ष्य को हासिल करने जा रहा है। और ये मुझे लगता है कि आने वाले समय के लिए एक बहुत बड़ा संदेश है, संकेत है कि आने वाले समय में 2019 के चुनाव में फिर देश में आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की एनडीए की सरकार बनेगी।
तो आने वाले समय में यानी 2019 में एक बार फिर से बीजेपी की सरकार जो है केंद्र में बनेगी, एनडीए की सरकार बनेगी, साफ संकेत जो है नजर आ रहे हैं। ये बात कही मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने himachal प्रदेश के। लेकिन अनिल आर्य जी, कांग्रेस की ओर से भी कोशिश तो खूब की गई, लिंगायत कार्ड खेला गया, दलित वोट बैंक जो है वो साधने की कोशिश की गई, बीजेपी वही अपने हिंदुत्व के एजेंडे के साथ जो है आगे बढ़ती हुई कर्नाटक में नजर आई, लेकिन फेल, फेल कहां पर हुई कांग्रेस जो आपको नजर आता है?
अवंतिका जी, जैसे लिंगायत की बात आप कर रही हैं, लिंगायत के ज़्यादा कैंडिडेट्स को टिकट जो है बीजेपी ने दिया है।
हम्म।
लगभग सड़सठ कैंडिडेट्स जो है लिंगायत समुदाय से यहाँ उन्होंने उतारे गए हैं।
हम्म।
कांग्रेस के जो है करीब सैंतालीस अड़तालीस आदमी को उतारा गया है।
हम्म।
तो ये वहाँ फ़र्क ख़त्म हो जाता है। जिन सीटों के ऊपर उनका प्रभाव होता है उन्हीं सीटों के ऊपर उसी कम्युनिटी के आदमी को आप दोनों पार्टियाँ टिकट दे देती है तो कम्युनिटी जो है वो डिवाइड हो जाती है, वो किसी एक के साथ नहीं जा सकते या कोई एक कार्ड उसका नहीं खेल सकता है।
हम्म।
राजीव रंजन ये हरियाणा की बात कर रहे थे, इन्होंने पिछली बार डिबेट में कुछ देर पहले कहा था कि हरियाणा में जैसे जाट डोमिनेट करते हैं, लगभग अट्ठाईस परसेंट के आसपास जो है जाट यहाँ पर है हरियाणा की अगर हम बात करें, और लगभग इकतालीस बयालीस सीटों पर वो डोमिनेट करते हैं। तो दोनों ही कैंडिडेट जो आते हैं बड़ी पार्टियों से, तीनों पार्टियों से वो जाट आते हैं, तो वो वो डिस्ट्रीब्यूशन वहाँ चला जाता है, कोई एक को नहीं जाता है कार्ड।
वेरी ट्रू
दलित वोटों के लिए तो हमेशा से जब से देश आज़ाद हुआ है दलित वोटों की politics होती रही है। सेवेंटी वन की अगर बात करें, इंदिरा गांधी कहती थी कि हम जो है गरीबी दूर करेंगे, और गरीबी दूर नहीं हुई है, गरीब दूर होते चले गए हैं सरकार से जितनी भी हुई है।
जी। हम्म।
तो दलित कार्ड खेला जाता है। लेकिन
ग-, सरकार से दूर होते गए, कांग्रेस से दूर होते गए गरीब, और वो इतने दूर हो गए हैं कि महज तीन राज्यों में अब कांग्रेस रह जाएगी। राजीव रंजन जी।
जी देखिए <clears throat> Avantika जी, कांग्रेस पार्टी का जो देखिए सबसे बड़ी चीज़ है, कांग्रेस पार्टी के हार की शुरुआत कैसे हुई, ये ये एक छोटा सा ब्रीफली हमें इसको समझने की ज़रूरत है।
हम्म।
देखिए कांग्रेस पार्टी की हार की सबसे बड़ा वजह है वजह रहा है जो सबअल्टर्न्स हैं, जो दलित पिछड़े लोग हैं, उससे उसकी लीडरशिप को कांग्रेस ने पनपने नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
तो उसके रिजल्ट में क्या हुआ कि जो रीजनल पार्टीज का इमरजेंस हुआ और कॉप बेल्ट से देखिए कांग्रेस का पतन का सबसे शुरुआत बिहार से हुई, उत्तर प्रदेश से हुई, फिर आप मध्य प्रदेश में गए, फिर आप छत्तीसगढ़ में गए, फिर आप झारखंड से बाहर निकले और धीरे धीरे फिर आप राजस्थान में आपने काफ़ी उन्होंने कोशिश किया, उन्होंने ओबीसी लीडरशिप को प्रमोट किया, उनको चीफ मिनिस्टर भी बनाया, तो वहाँ आपकी जगह बची।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
बिहार ऐसे राज्य में आप बाहर हो गए। साउथ में जो चूंकि ओबीसी डोमिनेंस वहाँ ज़्यादा है तो वहाँ इस इस बात की ज़्यादा होती नहीं है।
हम्म।
लेकिन सबसे जो बड़ी बात है, कांग्रेस पार्टी ने सोशल इंजीनियरिंग का जो इनका एक शुरू से जो एक पॉजिटिव एजेंडा रहता था, इस पर इन्होंने काम नहीं किया और कांग्रेस में लीडरशिप क्राइसिस कई सालों तक रही।
जी। हम्म।
राजीव गांधी के देखिए जब नरसिम्हा राव की सरकार जाने के बाद जब वो थर्ड फ्रंट का पीरियड आया उस बीच में कांग्रेस की स्थिति बिल्कुल दयनीय थी।
जी। हम्म। हम्म।
यहाँ तक कहा जा रहा था कि कांग्रेस अब फिनिश हो जाएगी।
जी।
वो तो भूल चूक से पता नहीं 2004 में ये जीत गए तो फिर ये रिवाइव हो गए, 2009 में जीत गए तो और स्ट्रांग हो गए, लेकिन इस अपॉर्चुनिटी को ये इनकैश नहीं कर पाए।
हम्म।
लोगों से जोड़ने की काम इन्होंने आज इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी ने उठाया। और भारतीय जनता पार्टी देखिए क्वाइट ओपनली ये politics कर रही है। जिस चीज़ को आप हिंदुत्व कहते हैं मैं उसको सोशल इंजीनियरिंग कहता हूँ।
हम्म।
देखिए जहाँ मुस्लिम डोमिनेंस है वहाँ भारतीय जनता पार्टी हिंदू कार्ड खेलती है, जहाँ मुस्लिम्स डोमिनेंस नहीं है वहाँ ये सोशल इंजीनियरिंग का कार्ड खेलती है।
हम्म। हम्म।
ये सोशल इंजीनियरिंग का ही इनका ये एजेंडा रहा कि नरेंद्र मोदी को इन्होंने प्रमोट किया, नहीं तो भारतीय जनता पार्टी में ऐसा कभी नहीं रहा है कि नरेंद्र मोदी को लेकर के चीफ मिनिस्टर लड़ते, इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था।
जी। हम्म। हम्म। जी। अनिल राणे जी, क्या इसी सोशल इंजीनियरिंग के तहत ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब चुनाव होने, मतदान होने हैं, उससे महज पहले, उससे ठीक पहले नेपाल का दौरा करते हैं, मंदिर मंदिर जाते हैं, कांग्रेस की ओर से कहा भी गया कि वोट को प्रभावित करने की कोशिश प्रधानमंत्री की ओर से की जा रही है।
अवंतिका जी, ये तो बिल्कुल स्पष्ट है कि प्रधानमंत्री जी जो जहाँ भी जाते हैं वहाँ मंदिरों में तो ज़रूर जाते हैं, चाहे किसी भी देश में जाए।
हम्म।
वहाँ अगर आपने वेस्ट बंगाल में भी देखा हो, यहाँ तक कि खाड़ी के खाड़ी के देशों में भी जाते हैं, वहाँ अगर कोई हाँ
मस्जिद भी जाते हैं, नॉर्थ ईस्ट में मस्जिद भी गए,
जी।
हाँ वहाँ भी जाते हैं तो वहाँ भी जाते हैं। और जैसे थाईलैंड में गए थे तो वहाँ जो रा, हमारे राम जो है उनकी प्रतिमा के सामने उन्होंने शीश नवाया था, वो कोई बड़ी बात नहीं है।
मोनास्ट्री गए थे।
जी।
लेकिन जैसे राजीव रंजन जी कह रहे थे कि दलित कार्डशिप जो वो नहीं है, मैं याद करता हूँ जगजीवन राम जी को, कांग्रेस के कितने बड़े लीडर थे, दिग्गज नेता थे, और उनके साथ जो है सारे दलित जो है जुड़ जाते थे।
हम्म। हम्म।
और हिंदुत्व की जहाँ तक बात है, यहाँ के नरेंद्र मोदी जी के जितने भी दलित हैं वो मोस्टली हिंदू हैं, और वो जहाँ डेवलपमेंट की बात आती है तो वो बीजेपी से भी दूर हो जाते हैं, कांग्रेस से भी दूर हो जाते हैं कि हमारा किसी ने कोई भला नहीं किया है।
हम्म। हाँ। हम्म।
लेकिन जब भी हिंदुत्व की बात आती है तो वो फिर से बीजेपी के साथ जुड़ जाते हैं।
हम्म।
तो बिल्कुल अस्सी परसेंट की politics जो है आज बीजेपी कर रही है, और इन्हें अच्छे से पता है। सोशल इंजीनियरिंग जैसा राजीव रंजन का, मैं सहमत हूँ इन बात से कि वो बिल्कुल सही इसको कर रहे हैं। अगर इनमें से अस्सी परसेंट में से भी हमारे को आधे मिल जाते हैं तो वो टोटल का पैंतीस परसेंट बनते हैं, वो पार्टी को जिताएंगे।
हम्म।
और बहुत सारे तो ऐसे आदमी हैं अवंतिका जिनका politics से लेना देना नहीं है, वो politics में इंटरेस्ट ही नहीं होते, वो सिर्फ जो राष्ट्रीयता की बात करेगा, जो देश हित की बात करेगा, वो उसके साथ चले जाएंगे।
जी। उसी के साथ जाएंगे।
बिल्कुल।
लेकिन क्या लगता है आपको कि जो कर्नाटक के चुनाव में अभी सिद्धरामैया जो थे मुख्यमंत्री थे प्रदेश के, लेकिन उनका जो अति आत्मविश्वास था वो ले डूबा है उन्हें, और यही कारण रहा कि जेडीएस से उन्होंने जो है मेल करके जो है यहाँ पर चुनाव नहीं लड़ा और बीएसपी और एनसीपी जो है वो जेडीएस के साथ गई, कांग्रेस अकेली रह गई।
देखिए जो है बिल्कुल स्पष्ट यहाँ पर यह है कि जहां भी आज चुनाव होंगे 2014 के बाद में, जिस भी स्टेट में चुनाव होंगे, एक पंजाब को छोड़ दीजिए आप, पंजाब में जो है बीजेपी का वोट बैंक घटा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसी भी स्टेट में, चाहे उनकी सरकार बनी है या नहीं बनी है, लेकिन वोट बैंक किसी भी स्टेट में बीजेपी का कम नहीं हुआ है।
हम्म।
तो निश्चित तौर पर मुझे तो मैंने स्पष्ट पहले लिखा था कि वहां स्पष्ट गवर्नमेंट बनेगी और किसी की भी बने, जब नरेंद्र मोदी और बीजेपी का मुकाबला विपक्ष जब तक संगठित होकर चुनाव नहीं लड़ेगा तब तक इनका मुकाबला नहीं किया जा सकता।
हम्म।
ये स्पष्ट इस कर्नाटक के चुनाव से तो विपक्ष के नेताओं को, कांग्रेस को, सभी को ये बात समझ लेनी चाहिए और
यानी मोदी और अमित शाह के अगर इस जोड़ को तोड़ना है तो सभी जो है विपक्ष को एकजुट होना पड़ेगा।
को एक होना चाहिए। और मैं आपको बताऊंगा ये जो सिद्धारमैया जी है, ये मजबूती दिखाना तो politics में मजबूरी होती है।
हम्म।
अगर आप चुनाव के दौरान अगर आपकी सहमति नहीं बन रही है अलायंस पे और आप कमजोरी दिखाएंगे तो हार आपकी निश्चित हो जाती है।
हम्म।
आप himachal के इलेक्शन को देखिए, वीरभद्र सिंह लास्ट तक मजबूत नजर आए हैं, उन्होंने अपने लिए कॉन्स्टिट्यूंसी भी ऐसी चुनी जहां से वो हार सकते थे, बिल्कुल चार पांच बार से वहां कंटिन्यू जो है कांग्रेस हार रही थी और बीजेपी जीत रही थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मजबूती दिखाना तो ये politics में जो है वो बहुत जरूरी होता है।
हम्म।
और अलायंस जो है वो भी टर्म कंडीशंस पर होते हैं, कितनी सीटों पर लड़ेंगे, कितनी सीटों पर कैसे होगा, किसको किसके कैंडिडेट वहां पर मजबूत जो है आपस में इंटरचेंज किए जाएंगे, ये बड़ा पेचीदा काम होता है।
हम्म।
और उसमें सिद्धारमैया को अगर वहां नहीं एडजस्टमेंट हो पाई, इसीलिए उन्होंने अलग अलग चुनाव लड़ा होगा और मजबूती तो दिखानी थी अगर चुनाव जीतना था तो।
हम्म। हम्म, और कहीं ना कहीं जो है अंदरूनी politics जो थी कांग्रेस पार्टी की वो भी नजर आई कर्नाटक में, जो कि एक फेल होने का कारण एक वो भी रही। लेकिन राजीव रंजन जी, आपको क्या वजह नजर आती है? हालांकि बीजेपी जो है एक के बाद एक 2014 के बाद से ही जिस भी राज्य में चुनाव हो रहे हैं लगभग सभी राज्यों को बीजेपी जीत रही है स्पष्ट तौर पर, लेकिन जो राज्य जिनमें बीजेपी पहले से शासित हो चुकी है या जीत कर अभी आई है, वहां जब उपचुनाव होते हैं तो बीजेपी हारती है।
देखिए अवंतिका जी, जहाँ तक कर्नाटका की बात है, भारतीय जनता पार्टी की जो वहाँ जीत हुई ये स्वाभाविक जीत है, नेचुरल विक्ट्री है।
हम्म।
इसमें मुझे नहीं लगता है क्या कि ज़्यादा कोई कन्फ्यूज़न है, बिल्कुल स्ट्रेट है।
हम्म।
भारतीय जनता पार्टी चाहे उनके एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आए या सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में ये मर्ज करे, ये भारतीय जनता पार्टी की नेचुरल जीत है।
हम्म।
कांग्रेस के पास चैलेंज ये था कि हम अपनी पार्टी को रिटेन करें यहाँ पावर में, इसके लिए उन्होंने प्रयास किया और अभी मुझे लग रहा है कि उसमें इनको सफलता नहीं मिली, बट ये काफ़ी एक अपोजिशन में भी अगर रहते हैं तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपोजिशन में रहेंगे।
हम्म। हम्म।
तीसरा जो वहाँ पार्टी है जो अपना ये है जनता दल सेक्युलर की जो हम बात करते हैं, जनता दल सेक्युलर चूंकि सिद्धारमैया जनता दल सेक्युलर से ही कांग्रेस में आए हुए थे, तो ये इनके बीच अलायंस होने के पीछे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम तक नहीं हो सकता था, चूंकि देवेगौड़ा कहते थे कि इसको हमने politics में लाया, इन्होंने हमारे बैक में स्टैबिंग किया, तो हाँ एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे।
हम्म। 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 जी। हाँ, कहीं ना कहीं सिद्धरामैया को एक्सेप्ट नहीं कर रही थी जेडीएस।
और कांग्रेस इस पोजीशन में थी नहीं कि सिद्धारमैया को हटा करके आप किसी और को चीफ मिनिस्टर बना करके फिर चुनाव लड़ते, वो मुझे लगता है कि उसकी शायद ज़रूरत ही नहीं थी, क्योंकि इस प्रकार की जहां देखिए कंटेस्ट बड़ा ओबियस है, जहां लड़ाई आपको बड़े स्पष्ट तरीके से लड़ी जा रही है, जहां टोटल क्लैरिटी है, वहां ज़्यादा इन सारे चीज़ों का बेनिफिट नहीं मिलता है।
हम्म। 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 हम्म।
आपको फाइनली आपने काम क्या किया है, लोगों को आप कन्विंस कैसे करते हैं, उसके आधार पर आपको लोग वोट मिलती है, वोट मिल सकती है, नहीं मिल सकती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ एक चीज़ में बड़ा ही ईमानदारी से हमें ये भी देखने की ज़रूरत है, भारतीय जनता पार्टी को जो जो जीत मिली है अवंतिका जी, जिस देखिए जो इनका एक एक्सपेक्टेशन था, मैं एक बिगर विक्ट्री एक्सपेक्ट कर रहा था, मुझे लग रहा था कि प्रधानमंत्री साहब का जो ऑरा है और ये अमित शाह जी का जो ऑरा है और जिस प्रकार से इन्होंने
हम्म। हम्म। जी। जी, इसी बीच खबर है कि चामुंडेश्वरी से सिद्धरामैया जो है वो अपनी सीट हार गए हैं। हालांकि दो सीटों पर जो है इस बार सिद्धारमैया चुनाव लड़ रहे थे। चामुंडेश्वरी से नतीजे आ चुके हैं, सिद्धारमैया को यहाँ पर हार मिली है। जी राजीव रंजन जी।
जी, तो उस हिसाब से अगर हम देखते हैं तो हम एक बेटर विक्ट्री और बिगर विक्ट्री की हम बात कर रहे हैं। देखिए जीत जीत होती है, चाहे आप एक वोट से जीते हैं या एक लाख से वोट है, लेकिन जब लेकिन हम इसका इंटरप्रिटेशन तो करेंगे ना, इंटरप्रिटेशन तो पर्सपेक्टिव में होगा जी, तो वो हम एक बिगर विक्ट्री की बात करते हैं तो इसमें भारतीय जनता पार्टी के लिए भी मैसेज है कि आप कॉम्प्लेसेंट ना हो।
हम्म। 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 हाँ। लेकिन अगर हम्म, अगर अगर हम 2013 के जो चुनाव नतीजे जो सामने आए थे उस पर देखें नजर डालें तो कांग्रेस को 121 सीट मिली थी, बीजेपी को मिली थी महज 40 सीटें, जेडीएस को मिली थी 40 सीटें और अन्य को 16 सीटें। तो यानी कि बीजेपी को तो फायदा ही हो रहा है अनिल आर्य जी।
नेचुरली देखिए
बिल्कुल, जो बीजेपी जो है वो स्पष्ट गवर्नमेंट यहाँ बनाती दिख रही है, एक सौ छः सात पर आगे अभी चल रही है और जैसे ही नतीजे आएंगे मुझे लगता है कि वो जो जादू आंकड़ा अब दो सीटें रद्द होने के बाद में 112 का शायद जादुई आंकड़ा है तो वो उस तक पहुंच जाएंगे।
जी। जी। हम्म।
और जितना भी टोटल लॉस हुआ है मुझे लगता है अगर वोट कहीं भी ट्रांसफ़र हुआ है, सीटें अगर वोट ट्रांसफ़र होता नज़र नहीं आ रहा है अवंतिका जी, बिल्कुल एक परसेंट से भी कम मार्जिन से दोनों पार्टियां आगे पीछे अगर परसेंटेज की बात करें, लेकिन जो सीट ट्रांसफ़र हो रही है वो सीधी कांग्रेस से बीजेपी को हो रही है।
हम्म। बीजेपी को हो रही है जी।
जेडीयू जो है अपनी जगह पर कायम नजर आता है, चालीस सीटें जो है
इंटैक्ट है।
हम्म।
पिछली बार थी, चालीस सीटों के आसपास अब नजर आता है।
पॉइंट सिक्स परसेंट का वो जो है वोट परसेंटेज में फर्क जो है वो महज देखने को मिल रहा है इस बार।
हाँ बिल, बिल्कुल एक परसेंट से भी कम जो है वो वोट परसेंट का डिफरेंस है कांग्रेस और बीजेपी के बीच में।
जी।
तो वोट जो ज़्यादा है वो नहीं हुआ है, लेकिन जो सीट है वो इनको ट्रांसफ़र हुई है।
हम्म।
और इसमें बहुत बड़ी भूमिका रहती है स्ट्रेटजी बनाने की, आपको किन सीटों के ऊपर फोकस करना है, कैंडिडेट्स वहाँ पर कैसे होने चाहिए। जैसे लिंगायत समुदाय का वहाँ बहुत बड़ा रोल था, लगभग साठ सत्तर सीटों के ऊपर उनका प्रभाव था।
हम्म।
उस को किसी एक पार्टी के साथ न जाने के लिए प्रयास किया अपने पक्ष में लेने के लिए राहुल गांधी जी ने भी वो स्पष्ट तौर पर चार पांच बार उन्होंने वहाँ दौरा किया और अमित शाह जी ने उसको सारे को ऑब्लिज करने का काम किया कि वो सारा का सारा जो है वोट बैंक कांग्रेस की तरफ ना जाके वो
ये ये ये
कांग्रेस ने कहकर वहां पर कि लिंगायत को लेकर जो है उसने ओपन ओपनली ये बात बोली, लेकिन बीजेपी ने रणनीति के तहत जो है लिंगायत का वोट बैंक अपने पास कर लिया।
बिल्कुल बीजेपी ने ज़्यादा कैंडिडेट उतारे हैं। अगर आप कांग्रेस के जो कैंडिडेट हैं वो आठ दस कम है बीजेपी से, जो लिंगायत समुदाय से आते हैं, तो उसका उन्होंने वो ख़त्म ही कर दिया उस मुद्दे को बीजेपी ने।
हम्म। हम्म। लेकिन अनिल आर्य जी, जो सवाल मेरा राजीव रंजन जी से भी था, आपसे भी वही सवाल कि जिन जिन राज्यों में बीजेपी की सरकार तो बनती है, अभी भी सरकारें बनी है, लेकिन जब उपचुनाव होते हैं तो बीजेपी हारती है वहां पर।
जब
अभी चाहे हाल ही में उत्तर प्रदेश की हम बात कर लें, चाहे राजस्थान में उपचुनाव हुए वहां की बात कर लें।
देखिए अवंतिका जी, बड़े जो है लोगों को बड़ी उम्मीदें हैं नरेंद्र मोदी जी से, आज भी हैं, उम्मीदें उनसे टूटी नहीं है।
जी।
तो बड़ी बड़ी जो वायदे करते हैं यहाँ पर हमारे, आप हमारे ओम प्रकाश धनखड़ जी ने झज्जर में कह दिया कि हम आपकी शादियां भी करवाएंगे।
जी।
तो इस तरह के जब चुनावी वादे होते हैं तो वो बड़ी जल्दी टूटते हैं।
जी।
अगर आज धनखड़ जी के पास यहाँ झज्जर के ही उनकी कॉन्स्टिट्यूंसी के अगर एक हज़ार जो अविवाहित युवा है वो आ जाए तो कहाँ से शादी कराएंगे। लेकिन एक वायदे जो करती है बीजेपी वो बड़े भारी भारी वायदे करती है और वो लोगों की जो है विश्वास के ऊपर इतनी जल्दी खरा नहीं उतरती है। मान लो साल के बाद, दो साल के बाद उनका रहता है। जैसे एक मैं गुजरात में हम 2012 में गए थे, ये देखने के लिए कि नरेंद्र मोदी की जो गवर्नमेंट है वो कैसी है। हमने एक बात नोट की थी कि ये लगभग बीजेपी वाले साढ़े तीन चार साल तक जनता की और सरकार की गर्दन दबा के रखते हैं और लास्ट के एक साल तक, डेढ़ साल तक बारिश की तरह बरसते हैं, आपकी सारी उम्मीदों को जो है पूरा करने का प्रयास करते हैं।
जी।
और लोगों की जो याददाश्त है भारत वालों की वो काफ़ी छोटी होती है, कम होती है। वो एक साल को ही देख के, अगर मान लो आज 2000 जो है 18 चल रहा है, 2018 से आज भी ये किसानों की समस्याओं का उन्मूलन कर दें सारे भारत की या हरियाणा की को, तो मुझे लगता है हरियाणा में भी रिपीट कर सकते हैं अगर अच्छा ये ये करें तो, और ये करेंगे और उनके पास कोई समाधान नहीं है।
हम्म।
तो मूल रूप से उपचुनाव हारने का यही कारण है कि इतनी जल्दी अपेक्षाओं के ऊपर खरे नहीं उतरते हैं और निश्चित तौर पर दूसरी पार्टी को उसका लाभ मिलता है।
जी। देखिए, लेकिन इसी बीच में जो खबर आ रही है वो ये कि अभी जो रुझान भी जो सामने आ रहे हैं उसमें भी बहुमत का पेच जो है फंसता हुआ नजर आ रहा है। बीजेपी 106 पर रुक गई है और कांग्रेस जो है वो धीरे धीरे आगे भी बढ़ रही है,
हम्म। आगे आगे बढ़ रहे हैं।
नहीं जी, इसमें देखिए नहीं आ, मुझे नहीं लगता है क्या कि देखिए सरकार आ, किसी भी हालत में भारतीय जनता पार्टी की ही बनेगी।
तिहत्तर तक जो है कांग्रेस पहुंच गई है। राजीव जी।
मैं आपको बता देता हूँ, इसमें कोई लार्जेस्ट पार्टी, हाँ नहीं आ, कौन से <laughs> नहीं नहीं इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए अगर लार्जेस्ट पार्टी बनती है बीजेपी तो गवर्नर इनके हैं, इनको सरकार बनाने के लिए बुलाएंगे, इनको बहुमत का टाइम देगा, बाद में ये सेटिंग हो जाएगा।
हम्म। बिहार वाला हाल हो सकता है। जी। हम्म।
वो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं, मुझे एटलीस्ट कोई कंफ्यूजन नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी की वहाँ सरकार बन रही है।
हम्म।
लेकिन अगर मान लीजिए कि अब फाइनल रिजल्ट्स आते आते स्थिति इतनी हो जाए कि बेइज्जती से बचने के लिए कि काफ़ी क्रिटिसिज्म हमारा होगा, तो फिर सरकार उसकी पॉसिबिलिटी हमको दिखते हुए नजर नहीं आ रही है।
हम्म।
लेकिन सबसे एक इंपॉर्टेंट बात जो अवंतिका जी आपने उठाया था कि कांग्रेस में क्या चीज़ है, देखिए कर्नाटक में जो जो कास्ट पोलराइजेशन होता है अवंतिका जी, वहाँ तीन मेजर ओबीसी कास्ट्स हैं, एक लिंगायत है, एक देवेगौड़ा जी का है।
हम्म। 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 जी।
तो देवेगौड़ा जी का जो सपोर्ट बेस है वो इंटैक्ट रहता है।
हम्म।
वो देखिए अगर वो उसमें कोई ज़्यादा आप बियॉन्ड ए पॉइंट उसमें सेंध नहीं मार सकते हैं किसी भी स्तर पे।
हम्म।
आप जैसे कि आईएनएलडी का अगर हम एग्जांपल दे दें तो उनकी एक जो पैठ है हरियाणा में, वो देखिए उतना सीट वो जीत ही लेते हैं, चाहे कितने कमजोर क्यों ना हो।
जी। जी।
दूसरी बात है लिंगायत की।
हम्म।
लिंगायत वहाँ बहुत ही पॉलिटिकली एम्बिशियस एम्बिशियस कम्युनिटी है और लिंगायत का देखिए कर्नाटका में सिंपल स्टैंड रहता है, जिसका भी critical strong anti Brahmanical stand रहेगा उस पार्टी के पक्ष में वो जाती है।
हम्म। हम्म।
वो वो और कोई ज्यादा वो दिमाग नहीं लगाता, उनका लगाता ये एंटी ब्राह्मणिकल पार्टी है तो ये हमारा वेलविशर है।
हाँ। हम्म।
देखिए वो सीधी उनकी सोच है।
हम्म।
तो अब उसको बैलेंस करना, लेकिन उतनी बड़ी कम्युनिटी है बीजेपी, आपको देखिए सीट जीतने के लिए जब आपको सीट जीतना है तो कास्ट फैक्टर को एनालाइज करना होता है, फिर आप देखते हैं किस कास्ट की वोट्स ज्यादा है उसको आप कैंडिडेट बनाते हैं।
हम्म।
तो कांग्रेस भी
देखिए, इसीलिए तो कहते हैं कि बीजेपी को सरकार बनाना आता है अनिल जी।
हाँ, वो देखिए ये ये
देखिए मैं इसमें अवंतिका जी बिल्कुल स्पष्ट आपको बताना चाहता हूँ, जैसे 106 का आपने 106 का आपने कहा कि यहाँ रुकती नजर आ रही है।
जी। हाँ।
तीन सीटें जो है, एक तो जो है ये एक कर्नाटक प्रोग्रेसिव जनता पार्टी की सीट एक पे आगे चल रही है, शायद एक दो पे इंडिपेंडेंट हो गए, जिनसे आसानी से उनसे तोल मोल किया जा सकता है, भाव किया जा सकता है। मैं ये कहता हूँ कि मात्र जो है अगर ये तीन एमएलए भी इनके साथ आ जाए तो आंकड़ा पहुँच जाता है इनका 218 के आसपास सीटें इनको वहाँ मौजूदगी चाहिए, यानी
एक सौ अठारह,
एक सौ।
चार, सॉरी नहीं 218, मैं एग्जैक्टली रिपीट आऊँगा, 218 ही कह रहा हूँ मैं।
दो सौ अठारह। हम्म।
अगर 218 की वहाँ पर प्रेजेंस हो, मतलब कांग्रेस के चार एमएलए अगर एब्सेंट रह जाए वहाँ से, तो इनकी इनको बहुमत वहाँ साबित किया जा सकता है सरकार में।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो कांग्रेस में तोड़फोड़ करने की जरूरत नहीं है, कांग्रेस के चार एमएलए को ये कहने की जरूरत है कि जिस दिन आप हमारा बहुमत सिद्ध करने का मौका हो, आप वहाँ विधानसभा में
जी।
देखिए अवंत
एब्सेंट हो जाए,
एब्सेंट।
अवंतिका जी मैं थोड़ा सा इंटरप्ट कर रहा हूं कि
तो, तो <laughs> बहुमत सिद्ध हो जाएगा आपका।
जी।
देखिए गोवा गोवा में भारतीय जनता पार्टी ने कैसे सरकार बना ली?
जी।
उनके पास तो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी भी नहीं थी भारतीय जनता पार्टी।
जी, दो सीटों पर सरकार बनाने की कला भी आती है।
नहीं, वहाँ, वहाँ की परिस्थितियां जो है अवंतिका, जैसे राजीव चंद्र जी कह रहे हैं, वो परिस्थितियां अलग थी,
वो डिफरेंट थी। तो वो वो
जी।
वहाँ अलग अलग पार्ट्स में काफी थे।
कर्नाटक में कर्नाटक
वहां वहां नतीजे आने के बाद कांग्रेस ही गायब रही, वहां कांग्रेस।
हाँ, वहाँ का नहीं, पार्ट्स भी काफी काफी थे, अलग अलग पार्ट्स थे यहाँ।
नहीं तो तो कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, ये फोरगोन कंक्लूजन है। अब आप वो उनको, आप क्यों नहीं उनको एक सौ ही सीट मिले?
हाँ हाँ।
हम्म।
कोई धरती पर ऐसी ताकत नहीं है जो भारतीय जनता पार्टी को कर्नाटक में सरकार बनाने से रोके। मैं बता दूं, वर्स्ट की स्थिति में मैं बता दूं अवंतिका, मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, अगर जरूरत पड़ी तो वहां प्रेसिडेंट्स रूल ये लागू कर देंगे, लेकिन ये कांग्रेस और जनता दल सेक्युलर को मिला करके एक सरकार भारतीय जनता पार्टी वहां नहीं बनने देगी।
जी। हम्म।
इसमें कहीं कोई डिबेट का कोई स्कोप नहीं है। सबसे बड़ी बात है कि मैं जो लास्ट में एक पॉइंट कहना चाहूंगा कि इसमें भारतीय जनता पार्टी के लिए भी मैसेज है।
जी। हम्म।
हम देखिए, भारतीय जनता पार्टी की इस मोदी साहब के औरा में हम पत्रकार लोग ना बहकें, हम लोग ईमानदारी से बात क्या है।
हम्म।
इसमें भारतीय जनता पार्टी के लिए भी मैसेज है। मैसेज ये है कि जब मोदी साहब नहीं थे, अमित शाह नहीं थे, तो भारतीय जनता पार्टी ने बिगर विक्ट्री वहां कर्नाटका में की थी और पहली दफा और उन्होंने साउथ में जाकर के सरकार बनाई थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन इन दोनों के रहने के बावजूद, और हम यह कहते हैं कि कांग्रेस बहुत कमजोर है, वहाँ लीडरशिप नहीं है, उनमें दूसरे लफड़े हैं, इंटरनल बिकरिंग्स है, ये है वो है, इसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी जो 113 का आंकड़ा अचीव करने के लिए स्ट्रगल कर रही है।
हम्म।
और हम टू थर्ड्स मेजॉरिटी की तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं, हम सिंपल एब्सोल्यूट मेजॉरिटी की बात कर रहे हैं। तो इसमें भारतीय जनता पार्टी के लिए भी चैलेंज है, कांग्रेस कमजोर होते हुए भी उनके लिए बहुत डिफिकल्ट टास्क बना रही है, और अगर कांग्रेस थोड़ा सा मजबूत हो जाए और मेहनत करे तो भारतीय जनता पार्टी के लिए 2019 उतना आसान नहीं होगा।
हाँ।
इस बात को मैं ध्यान रखने की जरूरत है।
लेकिन लेकिन इससे एक चीज और स्पष्ट हो जाती है अनिल आरेख जी कि कहीं ना कहीं जो मोदी और शाह की जो जोड़ी बनी, जो 2014 से ही लगातार बनी आ रही है, उसे नहीं तोड़ पा रही है कोई भी पार्टी।
अवंतिका जी, ये तो बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है कि न तो नरेंद्र मोदी जी का जवाब किसी विपक्ष की पार्टी के पास है और न ही अमित शाह जी की स्ट्रेटजी का जवाब किसी के पास है।
हम्म।
अगर होता तो अब तक तोड़ हो गया, तोड़ ढूंढ लिया होता इन्होंने।
हम्म। हम्म।
लेकिन दोनों ही पार्टियों में अगर आप इनकी नीतियाँ के देखेंगे तो दोनों पार्टियों में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं नजर आता है।
हम्म।
लेकिन सरकार बनाने की जहाँ तक बात राजीव रंजन ने कही थी, बिल्कुल स्पष्ट बात है। वहाँ पर जो है गवर्नर का अगर आपको स्पष्ट बहुमत नहीं है तो वहाँ गवर्नर का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म।
और गवर्नर साहब क्या चाहते हैं, आप सिंगल लार्जेस्ट पार्टी को भी इन्वाइट कर सकते हैं अगर ये दावा पेश करें कि भी हम प्रूव करेंगे सदन में अपना बहुमत प्रूव करेंगे और हम सिंगल लार्जेस्ट बड़ी पार्टी हैं।
हम्म।
दूसरा गवर्नर साहब ये भी देख सकते हैं कि अगर फुल फ्लैज जो है मेजोरिटी के साथ कांग्रेस और ये जनता दल सेकुलर वहाँ पर मौजूद होते हैं, प्रेस
जनता दल सेक्युलर।
हम्म।
आज प्रेस जो है बड़ी मजबूत हो गई है कि आपके पास कैमरा है।
हम्म।
अगर मैं
लेकिन जेडी जेडीएस जो है किंग मेकर की भूमिका में अगर आ जाती है तो हाँ।
हाँ, अगर स्पष्ट बहुमत नहीं मिलता है तो जेडीएस जो है स्पष्ट रूप से किंग मेकर
उसके पास भी ऑप्शन है बीजेपी या कांग्रेस, और बीजेपी के साथ जाने में फायदा जेडीएस को है।
वो चुनाव के दौरान जो है कंपेनिंग के दौरान स्पष्ट रूप से वो कह चुके हैं कि हम बीजेपी के साथ नहीं जाएंगे और हमारा मुकाबला और हमारा जो आ, मतलब रिवोल्यूशन जो पार्टी है जिसका हम सामने चुनाव लड़ रहे हैं वो बीजेपी है, हम किसी भी कीमत पर बीजेपी को सपोर्ट नहीं करेंगे, वो कह चुके हैं।
हम्म। क्या यही वजह है कि सिद्धारमैया ने अभी जो है कल ही कहा कि अगर सरकार, हमारी पार्टी की सरकार आती है प्रदेश में तो फिर दलित जो है हम कैंडिडेट उतारेंगे मुख्यमंत्री के रूप में, क्योंकि सिद्धारमैया जो कि खुद जेडीएस से अलग होकर आए हैं उन्हें पसंद नहीं किया जाता है जेडीएस की ओर से अब।
नहीं, ये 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 देखिए बड़ा रिमार्केबल स्टैंड है।
जी।
सिद्धारमैया देखिए, अब जो जनता दल सेक्युलर का जो प्रॉब्लम है, ये सिद्धारमैया देखिए ये बदमाशी कर रहे हैं, ये पॉलिटिकल मिसचिप इसको हम कहते हैं पॉलिटिकल साइंस में।
हाँ। हाँ। हाँ।
ये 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 जनता दल सेक्युलर इस बात को कभी नहीं मानेगी। जनता दल सेक्युलर उसकी पॉसिबिलिटी अगर बनती है, जो कि मैं एटलीस्ट मुझे नहीं लगता पॉसिबिलिटी बनती है, जनता दल सेक्युलर अगर इनके अलायंस के साथ सरकार बनानी है तो देखिए जनता दल सेक्युलर का चीफ मिनिस्टर होगा, कांग्रेस को उसके पार्टनर बनना पड़ेगा।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
हम उस पॉसिबिलिटी को मुझे नहीं लगता है कि उसमें इसकी नौबत आएगी। फिलहाल देखिए भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान ये लोग जा रही है।
हम्म।
एक चीज अवंतिका जी, मैं थोड़ा सा एक स्मॉल पॉइंट रखूंगा।
हम्म।
आज हम कांग्रेस की लीडरशिप की बात करते हैं।
हम्म।
2004 में जब हमने कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की अभी चार साल हुए हैं केंद्र में सरकार बनाए हुए, राइट, अभी ये एक लोकसभा का चुनाव जीते हैं, दूसरी लोकसभा चुनाव में पता चलेगा कि ये लीडरशिप कितना स्ट्रांग है।
हम्म। हम्म।
लेकिन 2004 में कांग्रेस ने चुनाव जीता, 2009 में जीता, हमने तो लीडरशिप की कभी चर्चा नहीं की क्योंकि कांग्रेस में कोई लीडरशिप ही नहीं था, कोई लीडरशिप नहीं था।
हम्म। हम्म।
बताइए 2004 में कांग्रेस ने किसके लीडरशिप में चुनाव जीता?
हाँ।
किसी के लीडरशिप नहीं ना। 2009 के चुनाव में उन्होंने मौन मंत्री के लीडरशिप में चुनाव लड़ा, लोग कहते हैं इस बार तो ये गए, पर उसके भी चुनाव जीत गए।
हाँ।
पहली दफा तो इन्होंने 2004 में तो अलायंस गवर्नमेंट थी, 2009 में तो इन्होंने खुद सरकार बना ली।
हम्म। लेकिन लीडरशिप स्ट्रांग होना, लीडरशिप मजबूत होना कितना जरूरी है, ये स्पष्ट कर दिया बीजेपी ने।
ये जरूरी है। राहुल, हाँ अवंतिका देखिए इस बात को राहुल राहुल को हम रिजेक्ट क्यों करते हैं?
जी। हम्म।
लीडरशिप में क्या होना चाहिए?
हम्म।
ठीक है, यंग है, डायनेमिक है, उनको टाइम तो दीजिए।
हम्म। हम्म।
मोदी जी का एज दिखे क्या है, राहुल जी को उस एज में पहुंचने दीजिए।
हम्म।
अभी मैच्योरिटी आएगी और इतनी बड़ी पार्टी को हेट कर रहे हैं और सत्तर बहत्तर सीट अगर कर्नाटक में मोदी जी शाह के अगेंस्ट वो खड़ा होकर के जीत रहे हैं, मुझे लगता है कि इससे कोई
नहीं, विपक्ष बीजेपी की ओर से इसी को लेकर तो लगातार ताने कसे जाते हैं कांग्रेस के ऊपर अनिल आर्य जी कि अभी जिस तरह से राजीव जी ने कहा कि मैच्योर तो होने दीजिए, मैच्योरिटी की जरूरत है राहुल गांधी को। अब बीजेपी यही तो कहती है कि परिवारवाद है, उन्होंने राहुल को मैच्योर कर रहे हैं, लेकिन और जो इतने बड़े सीनियर लीडर हैं उनको मौका नहीं दिया जाता है कांग्रेस की ओर से लीड करने को।
देखिए, बहुत बहुत जो बहुत जो है सालों से उपाध्यक्ष रहे हैं और अब अध्यक्ष हैं पार्टी के, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि उन्हें मौके मिलने चाहिए, उन्हें मौका मिलना चाहिए।
तो भारतीय जनता पार्टी ने मार्गदर्शक में डाल दिया।
हम्म।
हार हुई है, हार को बिल्कुल स्पष्ट तरीके से ये मानना चाहिए कि मेरी हार है और राहुल गांधी जी की हार है।
हाँ।
लोकल, हालाँकि जब लोकल कहाँ जहाँ लीडरशिप मजबूत हो जाती है, अब आप हरियाणा का उदाहरण मैं आपको दूंगा। अब जो सेंट्रल गवर्नमेंट इनकी सेंटर जो कांग्रेस के आदेश थे उनको ये राज्यसभा के इलेक्शन में नहीं मानते हैं, यहाँ पर पेन बदल दिया जाता है।
हम्म।
यहाँ के भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो वोट ही नहीं करते हैं, इससे बड़ी क्या बात होगी कि वो वोट डालने अपना खाली वोट डाल के आते हैं।
हम्म। हम्म।
इनका स्पष्ट विरोध था कि मैं आपके कैंडिडेट से जो सेंट्रल इन्होंने कांग्रेस ने भेजा है हम उससे संतुष्ट नहीं है। इसी तरह जैसे अब दोनों का जो टीवी के अनुसार कांग्रेस जो है चौहत्तर सीटों पर आगे नजर आती है और जेडीयू उनतालीस पर, जादुई आंकड़ा पार करते हैं दोनों के दोनों।
जी। हम्म। जी।
113 सीटों पर जो है 113 एमएलए इनके विन होते नजर आते हैं।
जी। नब्बे सीटों पर नतीजे भी जो है वो सामने आ गए हैं।
हाँ हाँ तो, तो, तो
बीजेपी छप्पन सीटें जीत रही है, कांग्रेस ने 22 सीटों पर जो है स्पष्ट हो गया है कांग्रेस का स्टैंड, और जेडीएस जो है, जेडीएस के खाते में 10 सीटें जा रही हैं और अदर जो है दो सीटों पर
बत्तीस चौंतीस।
बिल्कुल अवंतिका जी, मैं यही बात आपको कहना चाह रहा हूं कि राज्यपाल की भी आज हदें हमने मीडिया ने तय कर दी हैं।
अभी नतीजे सामने आए। हम्म।
कैमरा जो है लाइव दिखाता है कि ये परेड हो जाएगी कि ये जो है 113 एमएलए हमारे साथ खड़े हैं और बीजेपी जो है आज हमारे साथ धक्काशाही कर रही है, वो नहीं कर पाएंगे अगर अलायंस होता है तो।
हम्म।
वो किन टर्म एंड कंडीशंस पर होगा ये आने वाला समय बताएगा कि सरकार बनती है नहीं बनती है।
हम्म।
लेकिन दोनों के पास ऑप्शन मौजूद है। बीजेपी सिंगल लार्जेस्ट जो है एक सौ छह का जो आंकड़ा है बहुत बड़ा आंकड़ा है, बिल्कुल वो सत्ता के करीब है।
चले, नतीजे जो हैं वो अभी आने शुरू हो गए हैं, धीरे धीरे नतीजे आ रहे हैं, नब्बे सीटों पर नतीजे आ गए हैं, लेकिन अभी भी इंतजार है नतीजे साफ होंगे और कुछ देर बाद जो है स्थिति स्पष्ट हो पाएगी कि कौन सी पार्टी जो है किसके पास कितनी वोट जा रही है। लेकिन जश्न जो है भारतीय जनता पार्टी की ओर से मनाया जा रहा है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से लेकर कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु तक जश्न के माहौल में जो है डूबे हुए बीजेपी के कार्यकर्ता नजर आ रहे हैं। इससे पहले आपको आप ट्वीट दिखाते हैं कि किस तरह से पक्ष और विपक्ष दोनों की तरफ से Twitter के माध्यम से जो है यहाँ पर ट्वीट किए जा रहे हैं। Congratulations to the winner of the Karnataka elections for those who lost fight back, जो है ये ममता बनर्जी ने यहाँ पर ये ट्वीट किया। साथ ही महबूबा मुफ्ती का ट्वीट है, hearty congratulations to BJP for their stellar performance in Karnataka. Bharatiya Janata Party को यहाँ पर जो है बधाइयां दी जा रही हैं और धर्मेंद्र प्रधान की ओर से ट्वीट किया गया, पीयूष गोयल की ओर से ट्वीट किया गया है। हालाँकि पीयूष गोयल को आ, कल ही एक और नया जो है मंत्रालय भी सौंपा गया है, अतिरिक्त प्रभार संभालेंगे वित्त मंत्रालय का। इसके साथ ही राजनाथ सिंह का ये ट्वीट है जिसमें वो भारतीय जनता पार्टी को मुबारकबाद देते हुए नजर आ रहे हैं Twitter के माध्यम से। राम माधव का ट्वीट है, in Karnataka TDP and Chandrababu Naidu have used all tactics to dissuade Telugu voters, ये उनकी ओर से ट्वीट किया गया है। स्मृति ईरानी का ट्वीट है, Amit Shah magic works again, उन्होंने ट्वीट किया है, अमित शाह का जादू फिर से काम कर गया है। वसुंधरा वसुंधरा राजे सिंधिया का ट्वीट है जिसमें उन्होंने कहा कि हिस्ट्री जो है वो बन रही है, भारतीय जनता पार्टी लार्जेस्ट पार्टी बन रही है कर्नाटक के अंदर। ममता बनर्जी ने भी यहां पर जो है Twitter के माध्यम से बधाई दी है जीतने पर कर्नाटका चुनाव को।
इस चुनाव से सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि जो जो 2019 का जो मुहिम था, मुहिम थी, वो वो कहीं ना कहीं इससे प्रभावित होगी और बहुत बुरी तरीके से प्रभावित होगी। कांग्रेस पार्टी का क्या है? कांग्रेस पार्टी बीजेपी से ज़्यादा दूसरे धर्मनिरपेक्ष दलों को ख़त्म करने में जुट जाती है। अब जैसे जनता दल सेकुलर था, अगर आप जनता दल सेकुलर के साथ मिलकर चुनाव लड़ते कर्नाटका के अंदर तो आज कांग्रेस और जेडीएस की सरकार वहां पर होती। लेकिन आपने सोचा कि भाई जेडीएस को ही डिस्क्रेडिट करो और आपने ये साबित करने की कोशिश की कि भाई जनता दल सेकुलर जो है वो तो जनता पार्टी की बी टीम है, उनके खिलाफ तमाम आरोप प्रत्यारोप। इसी तरीके से हमारी पार्टी आम आदमी पार्टी, वहां पर एक इनका अजय माकन नेता है कांग्रेस का, वो बीजेपी से ज़्यादा आम आदमी पार्टी के खिलाफ लड़ता है। तो ये इनकी एक, ये जो इनकी सोच है कि भाई हम महाराजा हैं, हम पहले सबको ख़त्म करेंगे, अपने साथ किसी को लेंगे नहीं, जिसकी गरज हो हमको वोट दे, तो अब वो परिस्थितियां बदल चुकी हैं। कांग्रेस को इस बात को समझना चाहिए, सभी दलों को साथ लेकर चलिए, एक रणनीति बनाइए, तब आप 19 में भारतीय जनता पार्टी से लड़ पाएंगे। भाजपा से लड़ने के लिए एक अच्छी रणनीति की जरूरत है, ग्रास रूट लेवल पर कार्यकर्ता की जरूरत है। आप उनकी तैयारियों को देखिए। मैं जिस उत्तर प्रदेश में खड़ा हूं, उत्तर प्रदेश के अंदर उन्होंने छोटे-छोटे दलों के साथ समझौता किया, अपना दल के साथ समझौता किया कुर्मी वोट बैंक को साथ लाने के लिए। एक राजभर की पार्टी है, उसके साथ भारतीय समाज पार्टी, उसके साथ समझौता किया राजभरों का वोट अपने साथ लाने के लिए। तो इसी प्रकार से वो एक एक चुनाव और एक एक सीट के ऊपर निगाह रखकर तैयारी करते हैं, रणनीति तैयार करते हैं और उसके बाद चुनाव में जाते हैं। 21-21 रैलियां नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, आप धोती पहन के मंदिर मंदिर घूम रहे हैं, इससे थोड़ी आप चुनाव लड़ पाएंगे। एक रणनीति होनी चाहिए, समीकरण होना चाहिए। उत्तर प्रदेश में सपा बसपा मिले तो डिप्टी सीएम और सीएम की सीट हार गई भारतीय जनता पार्टी। आप रणनीति बनाने को तैयार नहीं है, दूसरे दलों से बातचीत करने के लिए तैयार नहीं है। तो कांग्रेस को सबसे पहले 50 साल पुरानी महाराजा वाली मानसिकता से बाहर निकलकर यह समझना चाहिए कि इस देश का आम आदमी अब उनको पसंद नहीं करता है। चुनाव की एक रणनीति होनी चाहिए, एक सोची समझी रणनीति तैयार करके एक चुनावी रणनीति तैयार करके, एक प्रभावी रणनीति तैयार करके जब आप 2019 के चुनाव में जाएंगे या बाकी दूसरे राज्यों के चुनाव में जाएंगे तो निश्चित रूप से आप भारतीय जनता पार्टी को परास्त कर सकते हैं, रोक सकते हैं। वरना जिस तरह से आज कांग्रेस चल रही है, एक के बाद दूसरा राज्य लगातार ये लोग हारते जाएंगे और देश को इसका बहुत बड़ा नुकसान इस रूप में होगा कि आज नफरत की राजनीति जिस तरह से पूरे हिंदुस्तान में भारतीय जनता पार्टी उसका।
और इसी बीच बीएसपी का भी खाता खुला है। बीएसपी ने एक सीट पर जीत दर्ज की है, लेकिन साथ ही वही बात जो हम कह रहे थे अनिल आर्य जी, वही संजय सिंह जो है वो भी कहते हुए नजर आए कि कहीं ना कहीं रणनीति की कमी है कांग्रेस में, और साथ ही जेडीएस के साथ अगर मिलकर कांग्रेस ने चुनाव लड़ा होता कर्नाटक में तो आज स्थिति जो है वो कुछ और होती।
बिल्कुल अवंतिका जी, संजय सिंह और जो जितनी भी नई पार्टियां आ रही हैं, खासकर बीजेपी भी स्ट्रेटजी के ऊपर डिपेंड करते हैं। और जब से ये प्रशांत किशोर जी ने ये नई चीज़ें दी हैं, हालांकि हम भी करते रहे हैं 2005 से कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज किस कास्ट के कितने आंकड़े हैं, पिछली बार के कितने वोट कहाँ पड़े थे, हम गाँव तक का भी अध्ययन हम भी करते हैं, हरियाणा का हमारा रिसर्च सेंटर है।
हम्म। हम्म।
इसी तरह का आंकड़े वो निकालते हैं कि किस गाँव में किस का वोट कहाँ ट्रांसफर हुआ है, वोट स्विंग कहाँ जा रहा है।
हम्म।
सीएसडीएस भी यही करता है। तो ये जो नई स्ट्रेटजी आई है वो हर एक कॉन्स्टिट्यूंसी की, आज इंटरनेट और लैपटॉप या जो कंप्यूटर से हम सारी चीज़ें अवेलेबल है, एक तो हर एक जगह आप साइट से कहीं भी निकाल सकते हैं और स्ट्रेटजी बनाने में बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
स्पष्ट रूप से आप हाफ पेज की स्ट्रेटजी बना रहे हैं।
हम्म।
स्पष्ट इन्होंने कहा था दिखा के प्रेस कॉन्फ्रेंस में अमित शाह जी ने कि हम हाफ पेज चाहे ना की हो इम्प्लीमेंट, लेकिन दूसरे के ऊपर दिमागी तौर पर या जनता में एक मैसेज देने का काम किया गया था कि हम जो है लगभग 20 वोटर के ऊपर एक आदमी हमारा मौजूद है।
हम्म।
तो ये बड़ी हाँ आत्मविश्वास दिखा भी रहे हैं और लोगों को मैसेज भी दे रहे हैं कि हमारा जो वर्क है चाहे ना किया हो, लेकिन वो दिखा रहे हैं कि हमारा जो वर्क है वो हाफ पेज पर है।
आत्मविश्वास से भरपूर है अमित शाह जी। हाँ। देखिए ये वही वाली बात है, मेरे पास प्लान है लेकिन क्या है वो आप सोचिए।
<laughs> वो आप सोचिए, लेकिन प्लान तो है, स्पष्ट है कि वो अस्सी परसेंट की politics कर रहे हैं, कास्ट बेस्ड politics कर रहे हैं, धर्म की politics कर रहे हैं, डेवलपमेंट की politics नहीं कर रहे हैं। और उसमें जो है जहां भी जाते हैं, आप गुजरात की रिजल्ट की बात करेंगे, इन्होंने हिंदुत्व का मुद्दा जो है राहुल गांधी जी ने मंदिरों में जाके जनेऊ पहन के कुर्ता निकाल के खत्म कर दिया कि मैं जनेऊधारी हूँ, मैं भी हिंदू हूँ, लेकिन मोहम्मडन्स का या पाकिस्तान का इलाज वो नहीं कर पाए।
हम्म। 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 जी।
और वो स्पष्ट तौर पर राज्यसभा से पहले उन्होंने ये सोच लेना चाहिए था कि जैसे ही वहाँ एक मोहम्मदन कैंडिडेट को बीजेपी अपना कांग्रेस अपना कैंडिडेट बनाती है, इन्होंने वही प्रचार किया कि यही इनके मुख्यमंत्री के उम्मीदवार होंगे।
हम्म।
बताइए आपका मुख्यमंत्री का कैंडिडेट कौन है?
हम्म।
अगर ये उसका इलाज कर देते या किसी उसको जो है पटेल समुदाय के व्यक्ति को वहाँ मुख्यमंत्री डिक्लेयर कर देते तो और ज़्यादा अच्छी सीटें इनको मिलती।
हाँ। जो जो बात आपने कही कि गुजरात में भी मंदिर मंदिर गए राहुल गांधी, यहाँ पर भी कई मंदिरों का दौरा वो करके आए, लेकिन राजीव रंजन जी क्या लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस तरह से जब से उन वो जो है प्रधानमंत्री बने उसके बाद से देख रहे हैं जहां भी जाते हैं मंदिर तो जाते ही हैं, और उन्हीं को जिस तरह से कॉपी करते हुए एक तरह से कहा गया कि कॉपी कर रहे हैं राहुल गांधी, उन्हीं की पूरी स्ट्रैटेजी को राहुल गांधी कॉपी कर रहे हैं, लेकिन उतने अच्छे से जो है उसको नहीं जो है संभाल पाए राहुल गांधी।
हाँ।
देखिए अवंतिका, भारतीय जनता पार्टी का जो politics का डायनेमिक्स है डिफरेंट है और कांग्रेस का जो politics करने का जो डायनेमिक्स है डिफरेंट है।
हम्म। हम्म।
अब जो कांग्रेस का जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, ये जो जनरेशनल, ये जो वो इसने इन्होंने जो रिस्पॉन्सिबिलिटी राहुल गांधी पे आया है, पीछे के कांग्रेस में देखिए काफ़ी गैप रहा।
हम्म। हम्म। हम्म।
गांधी परिवार की पकड़ पार्टी पे रही, लेकिन गांधी परिवार के लोग प्रिंसिपल लीडरशिप में नहीं रहे।
हम्म।
सीताराम केसरी रहे, कुछ और बने, उसके बाद सोनिया गांधी बनी, प्राइम मिनिस्टर कोई और बने, रहते हुए भी इनकी पकड़ पार्टी पे थी, लेकिन जो इनके प्रधानमंत्री बने वो दूसरे लोगों को इन्होंने बनाया, पार्टी में से बनाया।
हम्म।
अब Rahul Gandhi general secretary, vice president और ये प्रेसिडेंट इनको बनाया गया है और उसके उनके अंडर में कांग्रेस पार्टी अपने हिसाब से ये रिवाइव कर रही है, इनके जो भी ये है।
हम्म।
लेकिन ये कहना कि, कि प्रधानमंत्री, देखिए अगर आप, ये होता क्या है कि जब आप एक स्टेट के हेड के रूप में आप फॉरेन कंट्री में जाते हैं तो वहाँ कुछ प्रोटोकॉल्स के तहत कुछ आपको इन्विटेशंस आते हैं, कुछ आप एक्सेप्ट करते हैं, सारा प्री प्लान्ड होता है।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं कि प्राइम मिनिस्टर नेपाल में लैंड करेगा तो मंदिर मस्जिद जाएंगे, इनकी एक आइटिनरी बनती है, वो अनुसार अप्रूव होता है।
हम्म। हम्म।
और आपको याद होगा कि अगर कोई भी प्रधानमंत्री बनता कहीं भी जाते हैं तो उसमें जो अप्रूव होता है वहाँ जाते हैं।
जी। हम्म।
राहुल गांधी का अगर मंदिर में जाना, ये मुझे नहीं लगता है कि ये कोई बड़ी बात है। आप मंदिर में जाएं नहीं जाएं, अगर आपकी लीडरशिप में, अगर आपकी बातों में अगर विजन नहीं है तो लोग आपको वोट नहीं देंगे।
हम्म।
किसी भी हिंदू को मंदिर जाने की जरूरत नहीं है। अगर कोई हिंदू मंदिर जाकर के भी वो हिंदू नहीं हो, वो हो सकता है और जाकर के भी नहीं हो सकता है, वो कोई चीज़ें नहीं है।
जी, जी अनिल जी। हम्म।
सबसे बड़ी जो कांग्रेस की जो अभी प्रॉब्लम है अवंतिका जी, राहुल जी के साथ जो प्रॉब्लम है, देखिए इनकी लीडरशिप को तो हम एज ए जर्नलिस्ट क्वेश्चन करते हैं ना, क्योंकि हम किसी काफी चीजों को हम बोलना नहीं चाहते हैं और हम बोलना चाहते हैं तो लोग कन्विंस नहीं होता।
हम्म। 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 नहीं, लीडरशिप को क्वेश्चन एज अ जर्नलिस्ट नहीं, लीडर, लीडरशिप के ऊपर सवाल तो यहाँ पर जो नतीजे जो सामने आ रहे हैं के बाद एक राज्य के उनके नेतृत्व में जो चुनाव लड़े जा रहे हैं।
नहीं, नतीजे नहीं, नहीं देखिए हम एक पत्रकार के रूप में अगर हम एनालाइज करें, एक पत्रकार के रूप में एनालाइज करें, आप ये बताइए, ट्रेंड कह रहा है कि भारतीय जनता पार्टी 106 सीट जीत रही है, राइट, और तो कांग्रेस 74 सीट जीत रही है, तो कांग्रेस हार रही है।
जी। जी। हम्म। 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 नहीं राजीव रंजन जी, लेकिन लेकिन कांग्रेस के नेतृत्व में जितने चुनाव लड़े गए, राहुल गांधी के नेतृत्व में जितने चुनाव लड़े गए हैं, सभी जो है ज्यादातर चुनाव पंजाब को छोड़ दे तो सभी चुनाव जो है हारी है कांग्रेस पार्टी। और कर्नाटक में भी जो 2013 में सीटें थी 121, उसके मुकाबले करारी हार है अनिल आर्य जी कांग्रेस की।
ये ये एक अनिल जी मैं एक छोटी सी बात बोल दूं, फिर आप इस क्वेश्चन को आप टेक कीजिएगा।
बिल्कुल स्पष्ट तौर पर हार है कि आपकी
देखिए भारतीय जनता पार्टी ने बड़े बड़े स्टेट्स में जो जीती वो लाल कृष्ण आडवाणी के लीडरशिप में जीते, राइट। आज लाल कृष्ण आडवाणी की लीडरशिप की कौन चर्चा करता है? भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस के ऐसे ऐसे गढ़ को ढाहा जहां की वो इनके लीडरशिप में ढहा, आडवाणी जी के लीडरशिप में, मुरली मनोहर जोशी के लीडरशिप में। आज उनकी क्या हालत है, उनकी लीडरशिप की चर्चा नहीं करते हैं। ये ये नहीं होता।
लीडरशिप देखिए, एक होता है इंडिविजुअल लीडरशिप, एक होता है collective leadership.
हम्म। हम्म।
Bharatiya Janata party जो एज एज एन ऑर्गेनाइजेशन है काफ़ी स्ट्रांग है, काफ़ी इसके दायरे बढ़ गए हैं, इसकी वाइटलिटी काफ़ी बढ़ गई है, इसमें वैल्यू एडिशन काफ़ी हुआ है, इनके पास रिसोर्सेस आ गए हैं।
जी। हम्म। हम्म।
कांग्रेस में वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लाना पड़ेगा।
जी।
वो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी तब आएगी जब आप मिल बैठ करके काम करेंगे, और वो मुझे लगता कर रहे हैं, आने वाले दिनों में करना पड़ेगा।
हम्म। जी अनिल आर्य जी, लेकिन अगर वोट शेयर की मैं बात करूं तो कांग्रेस का जो वोट शेयर इस बार के चुनाव में रहा है कर्नाटक में सैंतीस दशमलव नौ प्रतिशत का रहा है, बीजेपी का जो रहा है वो छत्तीस दशमलव तीन प्रतिशत रहा है, जो कि चुनाव आयोग की वेबसाइट से आंकड़े जो है सामने आए हैं। ऐसे में अब जो नतीजे आ रहे हैं वो बीजेपी को बढ़त जो है यहाँ पर मिलती हुई नजर आ रही है।
बिल्कुल, मैंने पहले ही कहा था कि वोट का प्रतिशत जो कुछ लाख, मेरे ख्याल से एक डेढ़ लाख वोट का ही फर्क है, यानी एक कॉन्स्टिट्यूंसी की जितनी वोट होती है इतना दोनों का वोट का फर्क है।
जी। हम्म।
लेकिन अब आप देखेंगे कि आपका जो पहला क्वेश्चन था कि हार रही है कि नहीं हार रही है, अगर राजनीति में सरकार बनाने का मतलब जीत होता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अगर सरकार बन रही है बीजेपी की तो जीत हो रही है, और सरकार अगर कांग्रेस की नहीं बन रही है तो हार हो रही
हम्म।
तो हार हो
है।
जी।
और हार कहाँ काउंट हो जाती है कि आपकी सरकार वहां जा रही है।
रही है।
हाँ।
अगर आपकी सरकार 121 सीटों से वहां पहले सरकार बनी हुई थी तो आप एक स्टेट गंवा रहे हैं।
हम्म।
बीजेपी को कोई बहुत फर्क नहीं पड़ता है, एक और सीट आ रही है, एक से एक और स्टेट में गवर्नमेंट आ रही है।
हम्म। हम्म।
और जहां तक प्रचार की बात है, प्रचार जो है बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
आप सोशल मीडिया पे देखते हैं रोजाना, हम जो किसी न किसी साइट पे देखते हैं, नेहरू परिवार को मोमडन परिवार बताया जाता है कि इनके परदादे जो थे वो मोमडन थे, इनके तो ये तो ईसाई हैं, इनके पापा पारसी हैं, मतलब पूरा जो है इनको हिंदू।
जी। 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 हाँ।
विगत चार साल से नरेंद्र भाई मोदी की सरकार ने देश देश में जिस प्रकार से काम किया है, विकास के एजेंडे को आगे बढ़ाने का काम किया है, नए भारत के निर्माण के लिए नौजवानों को जोड़ने का काम किया है, उस सरकार के कामकाज पर ये मोहर लगी।
लेकिन कांग्रेस मानने को तैयार नहीं, बोलती ईवीएम में कुछ हुआ है फिर इस बार हुआ है।
देखिए, ये जब जब कांग्रेस पार्टी और विरोधी पार्टी के लोग चुनाव हारते हैं उनको ईवीएम में दोष दिखाई पड़ता है। बिहार में जब हम हार जाते हैं अररिया, जहानाबाद हार जाते हैं, ईवीएम ठीक रहता है, लेकिन जब वो जब वो हार जाते हैं तो ईवीएम खराब हो जाता है। अब कौन भरोसा करता है कांग्रेस की बातों पर? देश मोदी जी के साथ है, मोदी जी के साथ रहेगा।
कर्नाटक के चुनाव में भी अब जो जिस तरह से नतीजे सामने आ रहे हैं उसको लेकर कांग्रेस की ओर से सवाल उठाए गए थे ईवीएम के ऊपर कि वोट कहीं और डाले जाते हैं लेकिन जाते कहीं और हैं। <laughs> उसी पर जवाब देते हुए कि जब बीजेपी हार जाती है तो ईवीएम सही है, लेकिन जब बीजेपी जीतती है तो ईवीएम में गड़बड़ी है। लेकिन अनिल आर्य जी, अगर कर्नाटक में आज सरकार बन रही है बीजेपी, अगर ये माना जाए, क्योंकि अगर वोट कम भी आते हैं तो जेडीएस के साथ गठबंधन का विकल्प है एक, लेकिन अब अगर दो हम आम चुनाव की बात करें, आम चुनाव जो है वो विधानसभा के चुनाव के साथ मिलकर जो है बीजेपी कराती हुई नजर आएगी या फिर जो है अलग-अलग ही जाएंगे, या 2018 के अंत में ही आम चुनाव हमें देखने को मिल सकते हैं?
अवंतिका जी, प्रधानमंत्री जी ने स्पष्ट कहा था कि जो है सारा साल जो है आप तीन सौ पैंसठ दिन इलेक्शन मोड में रहते हैं और चाहिए कि कुछ डेवलपमेंट की बात हो, हम कुछ योजनाएं बनाने के लिए भी समय निकालें।
हम्म।
उनकी बात अच्छी थी और मैं इस बात से सहमत हूँ, लेकिन बड़ा मुश्किल होता है डिसीजन करना कि यहाँ इतनी सरकारें हमारी हैं।
हम्म।
अब तो मोस्टली जो है स्टेटों में बीजेपी की गवर्नमेंट आ गई है, वो कितने इसमें सहमत होंगे उनके मुख्यमंत्री के वहाँ सरकारें तोड़ के बीच में सरकार नए चुनाव करवाए जाएँ।
हम्म।
तो मेरा यहाँ तक कहना है कि कुछ स्टेट जहाँ पर नज़दीक है, पाँच छः महीने की गवर्नमेंट रहती है, उन स्टेटों के जो चुनाव जो है आम इलेक्शन के साथ जरूर करवाने चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और धीरे धीरे इसको बड़ा लॉन्ग प्रोसेस है, 2024 तक इसको जो है एक इलेक्शन या दो इलेक्शन के तौर पर लिया जाए कि पाँच साल में जो है दो ही बार इलेक्शन हो।
हाँ।
पूरे साल आप तीन सौ पैंसठ दिन कभी नगर पालिका के चुनाव हो रहे हैं, कभी पंचायत के चुनाव हो रहे हैं, कभी लोकल स्टेट के चुनाव हो रहे हैं, कभी असेंबली इसके लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं, तो पूरा साल हम जो है इलेक्शन और इलेक्शन की चर्चाओं में बिजी रहते हैं।
हम्म। हम्म।
डेवलपमेंट की बात या लोगों की समस्याओं की बात हम नहीं सोच पाते।
हम्म।
एक पहले चर्चा चल रही थी कि जीत है या हार है और सोशल मीडिया का उसमें क्या रोल है।
हम्म।
जीत सरकार बनने की बात जो है वो जीत है politics में, अगर आप सरकार बना रहे हैं तो आप जीत रहे हैं।
हम्म।
और सोशल मीडिया का रोल कितना हो गया कि बीजेपी की स्ट्रेटजी रहती है कि राहुल गांधी को एक विशेष रास्ते पर लेकर जाया जाए, इसी तरह का प्लान बना लिया जाता है।
हम्म।
पहले प्रचार शुरू कर दिया जाता है, राहुल गांधी जी वहीं जाते हैं और उनका वहां पर उसका जवाब तैयार होता है प्रधानमंत्री जी के पास।
हम्म।
मतलब एक हफ्ते की मेहनत को प्रधानमंत्री जी एक दिन की एक रैली में या एक भाषण में उसको खत्म कर देते हैं, जितना कांग्रेस काम करती है।
हम्म।
यही फर्क है कांग्रेस और बीजेपी की स्ट्रेटजी में।
हम्म। स्ट्रैटेजी में डिफरेंस है, लेकिन जो है अनिल आर्य जी, जिस तरह से आपने कहा कि फायदा बीजेपी को या फिर पूरे देश को तभी है कि जब आम चुनाव और विधानसभा चुनाव जो है वो साथ में हो जाए। अभी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान के चुनाव हैं, कर्नाटक में जो है जीती है बीजेपी, जीत रही है बीजेपी, तो ऐसे में मोदी लहर जो है एक बार फिर से चलती हुई नजर आ रही है और इसको भुनाते हुए क्या इन वोटों को अब जो तीन राज्य के चुनाव हैं ऐसे में आम चुनाव के साथ कराकर जो है फिर से जीत करने की कोशिश जो है भारतीय जनता पार्टी की ओर से की जाएगी?
बिल्कुल बिल्कुल। जो क्षेत्रीय दलों की आज बात करें, अगर आज मनोहर लाल खट्टर जी को नरेंद्र मोदी जी के बिना हरियाणा में जाना हो तो मुझे लगता है कि इनकी पांच सीटें भी नहीं आएंगी।
हम्म।
इनके पास करिश्माई नेतृत्व जो है वो नरेंद्र मोदी जी का ही है और उनको लोग आज भी विश्वास है, उनके ऊपर भरोसा है, हालांकि कम हुआ है लेकिन भरोसा है आज भी।
हम्म। हम्म।
आप उसको कर्नाटक ने प्रूव किया है।
हम्म।
हालांकि हिंदी भाषी जो नेता है वो साउथ में कभी भी कामयाब नहीं रहे हैं।
हम्म।
चौधरी देवीलाल और चरण सिंह के अलावा ऐसे ही दो लीडर थे, या इंदिरा गांधी जी वहाँ वो इंग्लिश में भी बोल लेती थी। हिंदी भाषी जो नेता है वो, और एक आज तकनीक तकनीक ने जो है आप ऐसा तकनीक आ गई है कि सोनिया गांधी जी हिंदी में बोल लेती हैं, नरेंद्र मोदी जी इंग्लिश में बहुत अच्छी स्पीच दे लेते हैं, फ्लुएंटली बोल लेते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये तकनीक के कारण भी आज जो है उत्तर भारत के नेताओं का दक्षिण भारत में प्रभाव बढ़ा है और उसका नतीजा ये है कि आज उत्तर उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो स्पीच देने के लिए वहाँ जाते हैं।
हम्म।
वहाँ के नेताओं की एक बात है, साउथ में मैं ज़्यादा नहीं गया हूँ, लेकिन साउथ के जो लोग हैं वो हिंदी समझ लेते हैं लेकिन हिंदी बोलने में उनको दिक्कत होती है।
जी।
तो उत्तर भारत के जो नेता हैं वो वहाँ कामयाब रहे हैं और उसके नतीजे कर्नाटक के इलेक्शन में आप देख सकते हैं।
हम्म।
जी, इसी बीच बड़ी खबर आपको बता दें कि कांग्रेस का वोट प्रतिशत जो है वो बीजेपी से ज्यादा है। कांग्रेस का वोट प्रतिशत बीजेपी से अधिक है और बहुत कम ये वोट प्रतिशत का डिफरेंस है। यहाँ पर चुनाव आयोग की वेबसाइट के अनुसार अगर हम वोट प्रतिशत की बात करें तो कांग्रेस का के पास जो है वोट प्रतिशत ज्यादा है। कांग्रेस के पास में सैंतीस दशमलव नौ प्रतिशत जो है वोट शेयर है। इसके अलावा अगर बीजेपी के वोट प्रतिशत की बात करें तो छत्तीस दशमलव पांच का वोट प्रतिशत जो है वो बीजेपी के पास में, बहुत कम डिफरेंस जो है वोट, वोट प्रतिशत का है। जिस तरह से अनिल आर्य जी ने भी कहा, जेडीएस के पास जो है अठारह प्रतिशत का वोट शेयर है। तो कांग्रेस के पास जो है वो थर्टी, सैंतीस दशमलव नौ प्रतिशत का जो है वोट शेयर है। लेकिन जिस तरह से अनिल आर्यन जी ने कहा, राजीव रंजन जी की दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में भारतीय जनता पार्टी की बात करें या फिर हिंदू लीडर की बात करें, वो उतना जो है उनको एंट्री नहीं मिल पाती है उतनी आसानी से। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अब कर्नाटक के माध्यम से, जो कि दक्षिण भारत का सबसे बड़ा राज्य है, एक धमाकेदार एंट्री की है।
ये देखिए, कर्नाटक का जो डायनेमिक्स है, वहाँ, वहाँ का जो हिंदुत्व फोर्सा कर्नाटक में काम करती है, पहले से भी करती रही है और भारतीय जनता पार्टी ने इसका सहारा लेकर के सबसे पहली सरकार इनको साउथ में बनी थी तो वहीं बनी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसके बावजूद वहाँ कर्नाटक में अवंतिका जी अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो वहाँ पूरे देश में जब कांग्रेस की शासन होती थी सारे जगह स्टेट्स में, केंद्र में, तो कर्नाटक में ही एक जनता पार्टी की सरकार होती थी और रामकृष्ण हेगड़े होते थे और वहाँ वो नहीं जीत पाती थी, कांग्रेस भी नहीं जीत पाती थी और वो आराम से जीतते थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो कर्नाटक का डायनेमिक्स में थोड़ा सा जो बाकी जो सदर्न स्टेट्स हैं उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, तो इसका फायदा ही बीजेपी को मिला था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वहाँ देखिए, वहाँ बहुत तरह के फोर्सेस भी काम करते हैं, बहुत सेनाज भी वहाँ काम करती है।
जी अनिल आर्य जी, बहुत संक्षिप्त में कर्नाटक में जो जीत भारतीय जनता पार्टी को मिली है, क्या
We will bow our head for the people's verdict. And it is too early for me to comment what happened, why the things. After the all the results, now only you're, they are showing the leads. Let all the uh, results come. Then we'll all sit, our high command and our party leaders will sit and we will analyze what is it.
Sir, some of your central leaders.
जी अनिल आर्य जी, क्या जो कर्नाटक में जीत भारतीय जनता पार्टी को मिल रही है, इसका जो दक्षिण भारत के दूसरे राज्य हैं उसमें फायदा होता नजर आएगा बीजेपी को जब वहां पर चुनाव होंगे?
बिल्कुल, ये तो जी, किसी भी स्टेट में जहां सरकारें बनती है उसका दूसरी स्टेट में या आसपास की स्टेटों में बड़ा प्रभाव रहता है और राष्ट्रीय स्तर पर रहता है कि बीजेपी का एक शुरू से नारा रहा है और प्रधानमंत्री जी तो पब्लिकली ये बात कहते हैं कि बीजेपी का जो एजेंडा है वो कांग्रेस मुक्त भारत करने का है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो एक स्टेट जो है जो कांग्रेस के पास थी बहुत बड़ी, वो बीजेपी ने छीन ली है आज, और अभी नतीजे आने बाकी है।
जी। पंजाब इकलौता बड़ा राज्य जो है वो अब रह गया है। तो तीन राज्यों में जो है कांग्रेस महज अब सिमट कर रह जाएगी।
बिल्कुल।
इसमें मिजोरम के साथ ही पुडुचेरी और पंजाब जो है महज तीन राज्य रह जाएंगे कांग्रेस के पास में। बाकी ज्यादातर राज्यों में इक्कीसवें राज्य में जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है, बाकी दूसरे जो है पार्टियों की सरकार है दूसरे राज्यों में। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस मुक्त भारत का जो नारा दिया गया था दो हज़ार चौदह के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से, उसी को साकार करती हुई भी नजर आ रही है। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।